Hello and welcome to the studio traders. आज इंडियन होटल को हम ट्रेड कर रहे हैं। जो भी लाइंस हम ड्रॉ करके दे रहे हैं उन लाइंस को देखो, मार्केट वहां पर करती क्या है। प्राइस वहां से रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहे हैं, सपोर्ट्स ब्रेक कर रहे हैं, हाइज लगा रहे हैं, लोज लगा रहे हैं। माइन्यूट माइन्यूट सी चीज़ें होती जिनको कि अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो आने वाले समय में हो सकता है कि मेरे लेवल्स देखने की भी ज़रूरत आपको ना पड़े। आज की मार्केट देख करके लगा था कि एसएल जा सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी हमें लग रही थी। आज भी देखिए हमने ऑर्डर अपना एक लगाया था एक स्टॉक के अंदर, लॉग इन कर लेते हैं पहले जल्दी से। देखिए पोजीशन बुक, पोजीशन नहीं ऑर्डर बुक देखते हैं पहले हम लोग। ये देखिए मॉर्निंग में एक ऑर्डर हम लगा रहे थे यहाँ पर अपना येस बैंक को लेकर के, सॉरी जील को, है ना। तो जील में ऑर्डर्स मेरे रिजेक्ट हो गए because issue दिखाया मार्जिन ट्रेडिंग नॉट अलाउड, मतलब जील में मार्जिन ट्रेडिंग नहीं अलाउड है। तो जील में हम कर रहे थे बाई टू थाउजेंड क्वांटिटीज के साथ तीन सौ इक्यावन रुपये अस्सी पैसे पर। तो इसका चार्ट देखिए क्या हो रहा है, तीन सौ इक्यावन रुपये अस्सी पैसे पर शायद हम यहाँ से बाइंग कर रहे थे। हालांकि इसके अंदर मेरे स्विंग्स नहीं गए हैं, ये एक रेंज बन रही थी अपनी एंट्री की, बट इसके अंदर वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा थी। हमने इस स्टॉक को शेयर भी नहीं किया आप लोगों के साथ, मेरा ऑर्डर कैंसिल हो गया, कोई बात नहीं। एक दूसरा स्टॉक था मेरे पास इंडियन होटल का, हम उसको देखने लग गए। तो इंडियन होटल के अंदर फोर थाउजेंड क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर यहाँ पर देख रहे हैं हमने मारा है उन्नीस सौ एक सौ इक्यानवे रुपये दस पैसे के आसपास। पोजीशन बुक में देख लीजिए, फोर थाउजेंड क्वान्टिटीज़ मेरी बाई है एक सौ इक्यानवे रुपये दस पैसे पर। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है फोर थाउजेंड प्लस के आसपास का हमारा प्रॉफिट इसके अंदर चल रहा है। अब देखिए इंडियन होटल हो गया, ये मेरा कैश सेगमेंट का स्टॉक, निफ्टी फिफ्टी के बाहर का स्टॉक है। मूवमेंट्स अच्छी हैं, काफ़ी ठीक ठाक मूवमेंट देता है जब ये देता है तो। तो अब देखिए इसके अंदर एक सौ इक्यानवे रुपये दस पैसे पर एंट्री ली है। टारगेट्स जो इसके अंदर हम मान करके चल रहे हैं, जो हम सोच रहे हैं one ninety four point two zero के मेरे टारगेट्स रहेंगे। हमें मालूम है कि अगर प्राइस ने अपना डे हाई ब्रेक किया, अगर डे हाई ब्रेक कर दिया तो यहाँ से और ये एक या दो परसेंट ऊपर ही निकल जाएगा। तो मेरा भी कोई मन नहीं है one ninety four point two zero पर निकल जाने का। देखेंगे कि यहाँ पर प्राइस मूवमेंट्स क्या करता है, अगर रिट्रेस होता है तो हम यहाँ से निकल जाएंगे। ओके, एंड इसके अंदर हमने जो स्टॉप लॉस लगाया, देखिए एंट्री या स्टॉप लॉसेस, इसको वन बाय वन फिर से हम लोग काउंट करेंगे। Higher Time Frame पर चलेंगे, लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे, स्टॉप लॉस, एंट्री टारगेट्स वगैरह ये सब कुछ देखेंगे। और दूसरा पॉइंट, जो स्टॉक्स आप लोगों ने ट्रेड किए थे और हमारे रिव्यू के लिए अपने कमेंट्स बॉक्स में आपने छोड़ रखा था, तो उन स्टॉक्स को उठाएंगे और उनको रीड करने की कोशिश करेंगे। इसी तरह से जो भी स्टॉक्स आप आज के दिन ट्रेड करो उसमें आपका एसएल जाए, टारगेट मिले, आपको लगता है कि अगर ये हमारे साथ डिस्कस कर सकते हो आप, तो उसको मेरे साथ शेयर कीजिए, उसको अपनी वीडियो के अंदर हम लाएंगे और आपके स्टॉक को रीड करने की कोशिश करेंगे। जो भी स्टॉक्स आप ट्रेड कीजिए तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अब क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टॉक्स होते हैं तो एक एक करके सभी स्टॉक्स को पढ़ना या रीड करना, रिव्यू करना पॉसिबल नहीं है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। उसमें से जो सबसे अच्छा रिव्यू लगेगा कि उस स्टॉक को रीड करने से आप सभी लोगों को कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा। तो ऐसे स्टॉक्स को हम उठाएंगे और रीड करेंगे। आने वाले समय जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो उससे आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा हो। ये एक बेसिक लेवल पर होगी ये एक्सरसाइज जो हम लोग कर रहे हैं इस वक्त, ये एक बेसिक लेवल की एक्सरसाइज है, फर्स्ट लेवल की एक्सरसाइज। आगे बढ़ते हैं। अब जैसे इंडियन होटल है, अपने ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग हम लोग सबसे पहले Higher Time Frame पर देखेंगे, लोअर टाइम फ्रेम पर देखेंगे, एंट्री एग्जिट्स वगैरह ये सारी चीज़ें डिफाइन करेंगे। इंडियन होटल में आप एक चीज़ देखिए, पहले इसके अंदर जल्दी से यहाँ पर हम लोग एक काम करते हैं, क्योंकि एंट्री भी हमें जल्दी मिली है, तो one ninety, one nine zero point five zero यहाँ पर फट से पहले अपने स्टॉप लॉस लगाएंगे हम। Copy square of N S C S L market paste one nine zero point five zero, perfect. And order book में एक सौ नब्बे रुपये पचास पैसे पर हमारा फोर थाउजेंड क्वान्टिटीज़ का स्टॉप लॉस ऑर्डर लग चुका है। One nine one point one zero पर फुल्ली ऑर्डर एग्जीक्यूटेड है हमारा बाईस सेट का। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है हमारा सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट चल रहा है। ओके, अभी थोड़ी देर पहले हमें इसके अंदर अपनी एक एंट्री कंफर्म हुई, जिस वजह से यहाँ पर हमने अपनी एंट्री ली। अभी स्टॉप लॉस के लिए किस कैंडल का हमने यूज़ किया, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे नाइन फोर्टी की कैंडल का एग्जैक्ट लो जो मेरा है ये एक सौ नब्बे रुपये पचास पैसे का है, हमने इसी को अपना स्टॉप लॉस लगाया। तो अभी इसको भी डिफाइन करेंगे क्यों हमने इसी एक कैंडल को लिया, टारगेट्स एंड एंट्री पॉइंट्स वगैरह। ओके, आगे बढ़ते हैं। पहले इन सभी लाइन्स को हम लोग डिलीट, स्टॉप लॉस लाइन को डिलीट करते हैं जल्दी से। Higher Time Frame पर चलिए, कुछ एक रेंजेस हैं, इनको हम लोग ड्रॉ करेंगे। जैसे इन सभी लाइन्स को हम लोग डिलीट कर देते हैं। कुछ एक रेंजेस हैं लाइक कि अगर हम स्विंग्स मार्क कर लेते हैं, इन वाले पॉइंट्स के स्विंग्स मार्क कर लेते हैं, because वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग भी देख रहे हैं तो यहाँ पर मेजोरिटी क्या है कि प्राइस अप से जो डाउन साइड की तरफ गिरा है तो इसके अंदर वॉल्यूम्स इस वाली रेंज पर आई थी। फर्स्ट ऑफ नवंबर के दिन वॉल्यूम्स आई थी, मतलब ये मंथ का स्टार्टिंग था, first of November. First of November को ही यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई थी और जैसे ही वॉल्यूम्स यहाँ पर इंक्रीज हुई हैं प्राइस ने अपनी उसी रेंज से एक सपोर्ट ले लिया और सपोर्ट लेकर के प्राइस अपसाइड की तरफ चला गया। ये प्राइस एनालिसिस हम लोग इतनी बार कर चुके हैं कि अब अगर हम प्राइस को एनालाइज करें तो कुछ ना कुछ आपको अंदाज़ा पहले से ही लग जाता होगा। प्राइस देखिए हमारा डाउन साइड की तरफ गिरा है, अप से डाउन साइड की तरफ गिरा है, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई, प्राइस ने उसी रेंज से सपोर्ट ले लिया, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। अब जिस एक रेंज से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाता है वो एक सपोर्ट ही तो होता है। प्राइस ने क्या किया है, अपने सपोर्ट्स को इस वाली रेंज से डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया है। बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बता रहा है। प्राइस ने अपने सपोर्ट्स को यहाँ पर ब्रेक किया है with volume, with volume break किया। अभी एक रेंज को प्राइस ब्रेक करके हमारा डाउन साइड की तरफ ट्रेवल कर रहा है। ऐसा क्या था कि प्राइस वापस हमारा उसी रेंज के अंदर जाने की कोशिश कर रहा है? इतनी सी चीज़ को समझिएगा। अब आ जाते हैं हम लोग एक दो तीन चार पाँच छः प्रीवियस वीक्स की कुछ कैंडल्स पर। अब ये एक कैंडल है जिसके माध्यम से प्राइस ने 192.45 की रेंज को ब्रेक किया था। प्राइस क्या कर रहा है, जिस रेंज से, जिस प्राइस से अपनी रेंज को ब्रेक किया था, इस रेंज के अंदर प्राइस एंटर कर गया।
है ना। यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि प्राइस के अंदर एक अप मूव हमें शो कर रही है मार्केट 180.05, इसका एक लो लगा था और प्राइस वापस से देखिए हमारी रेंज के अंदर चला गया, यहाँ पर हाइज लगा रहा है। इसके बाद में आज के ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ है कि मार्केट ने अपने कल के जितने भी हाइज थे उनके ऊपर जाकर के ओपनिंग दे दी और इनके ऊपर ही ट्रेवल करने लगा। फिर से समझिए इसको, प्राइस ने एक स्विंग लगाया, स्विंग के साथ देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स के साथ प्राइस ने सपोर्ट फॉर्म किया, सपोर्ट फॉर्म करते ही प्राइस हमारी यहाँ से अपसाइड की तरफ चली गई। जैसे ही प्राइस ने, क्योंकि प्राइस अपसाइड की तरफ गया है यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ सपोर्ट्स होंगे, जिन सपोर्ट्स को कंफर्म कर रही है हमारी ये वाली कैंडल्स, हमारी ये सेलिंग वाली कैंडल्स। सेल हो रहा है प्राइस अपनी रेंज पर। अब यहाँ से देखिए जिस एक कैंडल ने मेरे रेंज को ब्रेक किया था वॉल्यूम्स के साथ ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर, प्राइस हमारी उसी ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर की कैंडल के अंदर जाकर के ही ट्रेड्स करने लगा। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर के अंदर जाकर के ट्रेड कर रहा है प्राइस हमारा, यानी कि दो दिन तक तो प्राइस हमारा अपनी रेंज के बाहर रहा यहाँ पर, लेकिन फिर प्राइस ने अंदर जाकर के क्लोजिंग कर दी। दो दिन तक इसने अंदर ट्रेड किया है और अभी वापस से प्राइस एक और हाई लगा रहा है। तो क्या हम ये मान सकते हैं कि प्राइस जो कि लोस फॉर्म कर रहा था इतने दिन से, अब इसके अंदर हाइस फॉर्म हो रहे हैं, हाइस लोस हाइस। अब यहीं से प्राइस क्या हमारा अपना इस वाली रेंज तक जा सकता है जिसके रेजिस्टेंस पॉइंट से 192.40 की रेंज को अगर ब्रेक कर दे तो प्राइस जो इस मूड को कंटिन्यू कर रहा है, इसी मूड को अगर कंटिन्यू करता है तो एक अच्छा टारगेट हमको मिल सकता है Higher Time Frame पर। अभी आ जाते हैं सीधे हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर। Higher Time Frame पर हम लोगों ने क्या देखा कि प्राइस के जो मूव्स हैं ये अपसाइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं intraday के अकॉर्डिंग। अब आते हैं फाइव मिनट्स पर। मॉर्निंग में प्राइस एक हाई मूवमेंट के साथ अपसाइड की तरफ गया था। क्यों गया था? 185, इन लाइंस को याद रखिएगा, 185.80 ये रेंज है हमारा, ये सपोर्ट पॉइंट्स है। इतना डीपली जब हम प्राइस को आपको एनालाइज करते हैं तो आप कोशिश कीजिए कि बहुत ध्यान से इसको समझने की और पढ़ने की कोशिश क्या कीजिए। शोर शराबे में बैठे हों अगर तो कुछ समय के लिए वीडियोस को पॉज कर दीजिए, शांत जगह पर जाकर के आप इसको देखिए, बहुत अच्छी तरह से आपको समझ में आएगा। क्लासेस वगैरह में जब डिस्कस करते हैं ना तो एक एक कैंडल को डिस्कस करना पड़ता है, एक एक प्राइस को डिस्कस करना पड़ता है। अब यहीं पर मान लीजिए कि 185.50 इस रेंज को अगर हम डिस्कस कर रहे हैं आपसे 185.80, और आप इसको भूल गए कि Higher Time Frame पर इसकी रेंज क्या थी, ये लाइन ही कहाँ से आई, तो, तो आप कंफ्यूज हो गए। फिर आपको क्या ये एक लाइन दिखेगी, इस लाइन का महत्व क्या है ये आपको समझ में नहीं आएगा अगर आप डिस्टर्ब हो गए तो। तो इसीलिए बहुत इत्मीनान के साथ फोकस होकर के ये चीज़ देखिएगा। अब यहाँ पर आपको मालूम है कि ये वाली जो रेंज है हमारी, ये Higher Time Frame की रेंज है 185.80 की। यहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया। अप साइड की तरफ ये जो प्राइस हमारा गया है, जैसे ही प्राइस यहाँ से टकराया इसने एक रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया। सबसे फर्स्ट रेड कैंडल का फॉर्मेशन मेरा 940 पर हुआ, यानी कि 940 कैंडल ने एक मेरा स्विंग लगाया। हम इस स्विंग को मार्क कर लेते हैं।
अभी स्विंग के नीचे देखिए प्राइस हमारा नहीं जा पा रहा है, कितने सारे रिजेक्शन स्विंग के नीचे से मिल रहे हैं। वॉल्यूम्स को हाइड कर देते हैं। अब ये वाला जो मेरा पॉइंट है ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब यहाँ पर एक बात निकल करके आती है कि प्राइस ने जो हमारे स्विंग्स लगाए हैं, यहाँ पर जो हमको सबसे लेटेस्ट स्विंग नज़र आ रहा है वो ये वाला स्विंग है। नौ बजकर पचपन मिनट की जो कैंडल का लो है ये मेरा स्विंग है। अभी प्राइस ने क्या किया है कि ये कैंडल मेरी रेफरेंस कैंडल बनेगी आज के लिए, हम इसका हाई मार्क कर लेंगे। हाई मार्क किया। अभी देखिए प्राइस को इसके अप साइड की तरफ निकलना था, अगर अप साइड की तरफ जाना है तो इसके ऊपर में जाकर के ट्रेवल करना था। एग्जैक्ट यहाँ पर आप प्राइस देख सकते हैं one nine zero point eight zero है इस कैंडल का हाई हमारा। प्राइस जैसे ही अप साइड की तरफ निकला था, यहाँ से जैसे ही प्राइस अप साइड की तरफ निकला था, हमने क्या किया कि इसके अंदर एक एग्रेसिव एंट्री अपनी ली थी। एग्रेसिव होते हुए भी थोड़ा बहुत इसके अंदर हमने अपना मैनेजमेंट किया, तो एग्जैक्ट एक सौ इक्यानवे रुपये दस पैसे पर हमें इसके अंदर अपनी एंट्री मिली थी। ये जो मेरा पॉइंट बना ये मेरा एंट्री का पॉइंट बना था कि प्राइस मेरी इस रेंज के ऊपर में निकल रहा है, एक सौ इक्यानवे रुपये दस पैसे के आसपास हम अपनी एंट्री लेंगे, क्योंकि स्टॉप लॉसेस जो हमको रखने थे वो ये वाली कैंडल थी one nine zero point five zero, ये मेरा स्टॉप लॉस था। एंट्री का प्राइस हमारा one ninety one point one zero बना, स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर अपना देखा वो one nine zero point five zero का था, एंड ये मेरा एंट्री का पॉइंट। परफेक्ट। अभी टारगेट्स के लिए हम अपसाइड की तरफ थोड़ा सा सोच रहे हैं कि यहाँ से प्राइस ऊपर की दिशा में निकलता है तो यहाँ से हम अपने टारगेट्स बुक करेंगे। तो ओवरऑल ये अपना सेटअप है आज का। प्राइस को चलने देते हैं एंड सेकंड पार्ट में हम लोग आपने जितने भी स्टॉक्स हमें रिकमेंड किए थे उन स्टॉक्स का रिव्यू करेंगे एक एक बार। वेट करते हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का हमारा प्रॉफिट चल रहा है। और ऑर्डर बुक में देखिए सभी ऑर्डर्स अपने लगे हुए हैं, stop loss and entry points वगैरह सब कुछ। तो चलने देते हैं अपने ट्रेड को एंड कोई बड़ा मूव होता है तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। और देखते हैं आज की मार्केट में अपने लिए क्या रखा हुआ है। इंडियन होटल ने काफ़ी अच्छा मूव हमको दिया है एंड सेवेंटी, सेवेंटी पैसे से हमने इसका अपना टारगेट स्ट्रेच कर दिया था। One ninety four point one zero मेरा टारगेट था, one ninety four point eight five रख दिया। जस्ट वन नाइन्टी फाइव से थोड़ा सा नीचे हमने रखा हुआ है इसको। सो अब हम इसके अंदर अपने जितने भी टारगेट्स हैं उनको बुक करेंगे। One ninety four point eighty five यहाँ पर अपने टारगेट ऑर्डर्स लगाएंगे, सेलिंग के orders. So one ninety four point eighty five square off, square off N S C paste one ninety four point eighty five, one ninety four point eighty five, seventy five पर चल रहा है price, one ninety four point eighty five. Okay, so यहाँ पर अपने ऑर्डर्स लग चुके हैं one ninety four point eighty five. Position book. चलिए अभी ऑर्डर्स के निकलने का वेट करना होगा। One ninety four point eighty five ये रेंज है अपनी, यहाँ से बाहर की तरफ निकलना है। जिस तरह से अपना व्यू था कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ मूव कर सकता है, तो उसने काफ़ी अच्छा मूवमेंट हमको दिखाया। सो, अभी बाहर निकलना है हमको वेरी गुड, लीजिए सारी क्वांटिटीज़ निकल चुकी हैं। 15,000 का प्रॉफिट हमारा आज के सेशन का रहा। ऑर्डर बुक में एक बार देख लेते हैं। 194.85, 194.85, 4000 क्वांटिटीज़। अभी एक भी क्वांटिटीज़ अपने पास बची नहीं है। एंड जो अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर था ये भी कैंसिल हो चुका है। एंट्री पॉइंट्स परफेक्ट, एक भी ऑर्डर अपना नहीं बचा हुआ है, सभी ऑर्डर्स निकल गए हैं। पोजीशन बुक ओवरऑल प्रॉफिट अपना 15,000 रुपीज़ के पास का अपना प्रॉफिट है। एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं हम लोग। 15,000 परफेक्ट। सो आज का ट्रेड यहीं पर हम लोग अपना ख़त्म करते हैं। एक अच्छा, बहुत अच्छा ट्रेड सेटअप हमको आज के दिन मिला था इंडियन होटल्स के अंदर, जिसके अंदर एक अच्छा आर आर रेशियो के साथ हमने एक ठीक ठाक प्रॉफिट अपना निकाला। ओके, और अब हम लोग बढ़ते हैं अपने ट्रेड एनालिसिस की तरफ। कल काफ़ी लोगों ने अपने स्टॉक्स रिव्यू करने के लिए हमें शेयर किए थे, जिसमें से एक स्टॉक यश कुलकर्णी का है। यश ने लिखा है, sir target achieved in Dabur. Dabur को ट्रेड किया था, वन डे टाइम फ्रेम से शॉर्ट सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखी। स्टॉक में आर आर रेशियो अच्छा मिल रहा था, ईजिली स्टॉक पिक किया। <laughs> ईजिली स्टॉक पिक किया। अभी एंट्री पॉइंट 596.05 था, स्टॉप लॉस 598.75 था, टारगेट ओरिजिनल जो था इनका 578.35 था from 4 hours time frame, but book जो कर लिया था 580 पर as per 1 hour time frame. Thanks to you. Okay, अभी यश कुलकर्णी का ये स्टॉक हम लोग देखेंगे। फर्स्ट दिसंबर को डाबर को ट्रेड किया। अभी इसके अंदर देखिए Higher Time Frame, मतलब 1 आवर के अकॉर्डिंग उन्होंने ट्रेड किया था। बहुत अच्छा ट्रेडिंग सेटअप था ये। 1 आवर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग आपको भी यहाँ से लग रहा होगा कि ये एक सपोर्ट पॉइंट है। ये वाला पॉइंट देखिए, यहाँ से प्राइस कितनी ही बार हमारा अप साइड की तरफ ट्रेवल करके अप साइड की तरफ गया है। फर्स्ट दिसंबर को क्या हुआ था, ये देखिए अप साइड गया, यहाँ से भी अप साइड, यहाँ से भी अप साइड। फर्स्ट दिसंबर को प्राइस ने डाउन मूव एक शो की थी। यहाँ पर यश ने क्या किया होगा कि लोअर टाइम फ्रेम के अंदर आकर एंट्रीज की अपनी कंफर्मेशंस ली होंगी और नेक्स्ट 596.05 ये वाला स्विंग ब्रेक हो जाने के बाद में जो नेक्स्ट सपोर्ट्स निकल करके आ रहे हैं हमारे पास वो हैं डाउन साइड के ये वाले सपोर्ट्स। बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर अपने टारगेट्स को बुक किया। ये सिर्फ और सिर्फ नतीजा है एक अच्छी ऑब्जर्वेशन का, एक सही ऑब्जर्वेशन का ही नतीजा होता है कि जब एक सही स्टॉक को सही दिशा में हम लोग पिक करके रखते हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर हम चलेंगे 5 मिनट्स पर। 5 मिनट्स पर डाबर के अंदर जो एंट्री ली थी 9:15 की कैंडल के ब्रेकआउट के बाद में इस वाली कैंडल के रिट्रेसमेंट पर एंट्री ली, जो स्विंग हाई थे ये मेरे स्टॉप लॉसेस बने यश के। और डाउन साइड की तरफ जो Higher Time Frame पर इनके सपोर्ट्स थे कि ये वाली रेंज अगर प्राइस ब्रेक कर देता है प्रॉपर वे में, अगर ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ सस्टेन कर जाता है प्राइस, तो नियर बाई इसके सपोर्ट जो हमको नजर आते हैं वो डाउन साइड के ये वाले पॉइंट। एंट्री भी सही थी, स्टॉप लॉस भी सही था और टारगेट्स भी जहां तक भी आपने बुक किए बहुत अच्छे टारगेट्स बुक किए थे। कीप इट अप एंड इसी तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए, बट इन सब के ऊपर मैनेजमेंट अपना हमेशा रहेगा। ब्लाइंडली हम किसी भी स्टॉक को ट्रेड नहीं कर देंगे, मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट हमेशा बना रहेगा हमारे साथ। परफेक्ट ट्रेड अच्छा था, आई होप कि आज भी आपने कोई अच्छा सा ट्रेड एग्जीक्यूट किया होगा। थैंक यू। और अभी हम लोग अपना दूसरा स्टॉक देखते हैं। अब जो सेकंड स्टॉक है हमारा, ये निखिल सोनी का है। देखिए निखिल ने फर्स्ट दिसंबर को टाटा मोटर्स को ट्रेड किया था। टाटा मोटर्स के अंदर उन्होंने बाई किया है 955 की कैंडल पर at price of 468.50। Stop loss जो दिया था 464.50, टारगेट्स जो इन्होंने बुक किए थे 478.3 के, बट हाँ टारगेट थे 478.3 के, बट एग्जिटेड जो हो गए थे 476 पर ही हो गए थे बिकॉज टाइम 320। ओके समझ गया, अपना intraday का टाइम क्योंकि ख़त्म हो रहा था इस वजह से इन्होंने 476 पर टारगेट्स को बुक कर लिया था, यानी कि दो रुपये नीचे ही। टाटा मोटर्स को निखिल ने जो ट्रेड किया था 468.50 पर ट्रेड किया था। अभी 468.50 पर ट्रेड किया, एंट्रीज भी अच्छी थी, जो स्टॉप लॉसेस लगाए थे हाँ थोड़े से स्ट्रेस्ड थे, स्टॉप लॉसेस थोड़े से ज़्यादा हमको लग रहे हैं क्योंकि जो एंट्री आपने ली, स्टॉप लॉस अपनी जगह पर सही है, बट जो एंट्री यहाँ पर ली गई है ये थोड़ा सा दूर है, एंट्री और भी जल्दी हो सकती थी हमारी इसके अंदर। जिस फेज़ में या जिस तरह से काम करें बिल्कुल सही है। देखना सिर्फ ये होगा कि लोअर टाइम फ्रेम पर एंट्री और स्टॉप लॉस अगर सही है तो क्या हायर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस यहीं पर हमारे सपोर्ट्स ले रहा है। हायर टाइम फ्रेम पर आप देखिए एक बार प्राइस को, हमें देखना होगा फर्स्ट ऑफ दिसंबर से पहले प्राइस क्या कर रहा है। जैसे कि सेकेंड दिसंबर का ये वाला प्राइस है एंड फर्स्ट दिसंबर का ये वाला प्राइस है। यहाँ पर हमारे नियर बाई सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस निकालने होंगे। जिस तरह से आज का ट्रेड आपने देखा कि हमने किस तरह से उसको ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना। अभी यहाँ पर एक स्विंग अगर हम लोग मार्क कर लेते हैं, जैसे एक स्विंग हमने मार्क कर लिया, अब इस वाले सपोर्ट को कोई कैंडल ब्रेक कर रही है, वापस से देखिए इस वाली कैंडल के अंदर प्राइस हमारा चला जा रहा है, यानी कि ये रेजिस्टेंसेस को ब्रेक कर रहा है इस तरह से। सेम फॉर्मेशंस यहाँ पर भी बनती हुई नजर आ रही है हमको कि यहाँ पर प्राइस ने अपना स्विंग ब्रेक किया था, प्राइस अंदर की दिशा में गया, यहाँ से अप साइड की तरफ जा रहा है प्राइस। ओके, और जिस रेंज से इन्होंने प्राइस को उठाया था ये एक एग्जैक्ट सपोर्ट पॉइंट था। अब आपने इसको देखा हो या ना देखा हो, कोई भी स्टॉक अगर वो चलता है और इसके अंदर अगर आपने एंट्री ली है तो lower and higher time frame पर कहीं ना कहीं उस स्टॉक के अंदर जो प्लेसिंग होती है वो सही ही पिक करते हो आप। और अगर स्टॉप लॉसेस जाते हो तो बहुत बार चांस होता है प्लेसिंग की प्रॉब्लम होती है, मतलब प्लेसेस गलत हो जाते हैं स्टॉक को पिक करने के। प्लेसिंग इंपॉर्टेंस ही रखती है, अपनी प्लेसेस का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है।
अभी टाटा मोटर्स को भी आपने जो ट्रेड किया था बिल्कुल सही जगह पर इन्होंने उठाया था। ये देखिए, एक सपोर्ट से प्राइस को उठाया और सपोर्ट से उठा लेने के बाद में एक अच्छे रेजिस्टेंस तक जाने का वेट किया। हम प्रीवियस डे हाई को टारगेट बना सकते हैं या फिर जो आप निकल गए 320 को देखते हुए, ज़रूर zerodha से आप ट्रेड कर रहे हो, zerodha से ट्रेड कर रहे हो तो 320 तक आपको टाइम मिलता है। बट एस्प्रेसो से हम काम करते हैं तो एस्प्रेसो में शायद तीन बजकर नौ मिनट पर लास्ट टाइम होता है, हमें वहाँ से निकल जाना होता है। एंट्री भी सही थी, स्टॉप लॉस भी सही था और टारगेट भी सही था। मेन मोटिव क्या है अपना इस एनालिसिस का कि जो भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट कर रहे हैं उसके पीछे का रीज़न क्या है, higher and lower time frame के सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट्स क्या हैं, लॉजिकली है या फिर इनलॉजिकली काम हो रहा है। तो जो भी दोनों ट्रेड हम लोगों ने आज देखे, रिव्यू किए, ये दो के दोनों ही ट्रेड लॉजिकली ट्रेड थे और दोनों ही ट्रेड परफेक्ट ट्रेड थे। काम आपको करना है वो इसी तरह से करना है, ट्रेड्स को जो एग्जीक्यूशन करना है वो इसी तरह से करना है, ट्रेड्स को एनालाइज करना है वो इसी तरह से करना है। ओके, सो ओवरऑल आज का अपना ये ट्रेड, आज का अपना वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। ओवरऑल जो अपना आज का ट्रेड था इंडियन होटल का, एक अच्छा ट्रेड था, परफेक्ट ट्रेड था। ओके, और जो आप दोनों लोगों के ट्रेड थे ये भी अच्छे ट्रेड्स थे। तो यश एंड निखिल दोनों के ही ट्रेड्स परफेक्ट थे। आई होप, उम्मीद यही करते हैं आपसे कि आगे भी जो आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे ऐसे ही लॉजिक के साथ एक परफेक्ट प्लेसिंग पर सारे के सारे ट्रेड आप एग्जीक्यूट करोगे। Okay, so thank you and we will meet again.